हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, true IAS and PCS में आप सभी का स्वागत है। हम लोगों ने दोस्तों अभी तक क्या करा है कि जो Parliament है, Parliament के इस वाले चैप्टर से हम लोगों ने जो ड्यूरेशन है दोनों हाउसेस की, राज्यसभा और लोकसभा की, उस टॉपिक को कंप्लीट कर लिया था। अब अगला टॉपिक यहाँ पर आएगा मेंबरशिप ऑफ Parliament. लेकिन क्योंकि हम लोग अपनी पैरेलल डिस्कशंस कर रहे हैं तो हम लोग एक बार के लिए स्टेट लेजिस्लेचर्स की भी, जो State Legislature के टर्म्स में भी जो दो हाउसेस हैं जिन जिन राज्यों के अंदर, ओवरऑल तो हम ऐसे ही मान के चलते हैं इस डिस्कशन को that there are two houses in the state. वो अलग बात है कि अगर इसकी डेप्थ में जाएं तो हमें पता लगेगा हर एक राज्य में ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी हमें ड्यूरेशन इसकी जाननी पड़ेगी, ठीक है। तो what are the duration of the two houses? एक आपका होता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और दूसरा स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं ड्यूरेशन ऑफ असेंबली की, जिसको हम लोग आम भाषा में बोलते हैं, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, विधान सभा, ठीक है। लोकसभा की तरह दो जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, जो विधानसभा है, मतलब आप ऐसा मान लो जो उनका प्रोसीजर होगा ना वर्क करने का, अगर जब आप खुद से रीड करने बैठो, आप दिमाग में बस एक ही चीज़ लेकर चलना, जो चीज़ लोकसभा में होती है वो चीज़ स्टेट लेवल पर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या जिसको आप कहो वो सेम चीज़ विधानसभा का प्रोसीजर होता है ऑलमोस्ट, ठीक है। जो चीज़ राज्यसभा में होती है, राज्यसभा का जो प्रोसेस होता है वो चीज़ स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल या जिसको आप कहते हो विधान परिषद, ये चीज़ उसमें होती है। जैसे मैं आपको आज ना एक, एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बताता हूँ। देखो, अगर हम लोग सेंटर और स्टेट के पैरेलल नेचर की बात करें, ध्यान से समझना, ये इलेवेंथ क्लास में आवर कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क में ही दे रखा है और कहीं नहीं मिलेगा, जो इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी है। Laxmikanth भी इसके बारे में एज सच कुछ क्लियरली आपको नहीं बताने वाला। एक ही जगह पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आज मैं आपको एक बहुत अच्छ-, बहुत अच्छी एक चीज़ प्रोवाइड करता हूँ। ये है सेंटर और ये है स्टेट। हम बीच में से मारते हैं एक लाइन, हम यहाँ पर कुछ पोजीशंस और पोस्ट के नाम लिखेंगे जो सेंट्रल लेवल पे हैं, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ लिखते हैं नंबर वन, हम लेते हैं Parliament को। तो अगर सेंट्रल लेवल पे Parliament है तो स्टेट तो स्टेट लेवल पर होता है State Legislature. नंबर टू, अगर सेंट्रल लेवल पर है लोकसभा तो स्टेट लेवल पर होता है आपका स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, या जिसको आप कहते हो विधानसभा। एक मिनट, तीसरी चीज, सेंट्रल लेवल पे आपका राज्यसभा, स्टेट लेवल पर आपका होता है स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल या फिर विधान परिषद। उसके बाद सेंट्रल लेवल पे है पीएम, स्टेट लेवल पर होता है सीएम। सेंट्रल लेवल पर है प्रेसिडेंट, स्टेट लेवल पर होता है गवर्नर। सेंट्रल लेवल पर होता है वाइस प्रेसिडेंट। ये बताओ कौन होता है स्टेट लेवल पर, इसकी जगह कौन काम करता है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। ये होता है Red zone. State PSC और यूपीपीएस और यूपीएससी में एक ही ट्रैप ये बन सकता है। जैसा कि मैंने आपसे कहा था अभी इस टॉपिक, इस टेबल को देने से पहले, ये चीज़ आपको जो इलेवेंथ क्लास की जो पॉलिटिकल साइंस की बुक है वहाँ दे रखी है, तो वहाँ पर मिड टर्म के अंदर ना बच्चों को, जैसे मैं स्कूल लेवल के बच्चों को जैसे पढ़ाता था, तो उसमें ना उनको मिड टर्म में क्वेश्चन प्रिपेयर मैं पक्का करवा कर भेजता था। जब मिड टर्म के एग्जाम्स होते हैं तो उसमें क्वेश्चन ही आता था, name one post, name one post which is available at the central level but not at the state level. उसके पैरेलली, मतलब उसके पैरेलली स्टेट लेवल पे कुछ नहीं है। तो उसके लिए ये टेबल मुझे इलेवेंथ क्लास में मेरी एक मैम ने करवाया था, और बाद में आते आते मुझे प्रॉपर इसका फॉर्मेट पता चला कि Parliament जो है उसके बिल्कुल पैरेलली स्टेट लेवल पर हमें देखने को मिलता है State Legislature. लोकसभा की जगह विधानसभा, राज्य की सभा, राज्यसभा की जगह विधान परिषद, पीएम की जगह होता है सीएम, प्रेसिडेंट की जगह होता है गवर्नर, ठीक है। लेकिन वाइस प्रेसिडेंट इकलौती हमारी ऐसी पोस्ट है जिसकी कोई एक शेडो पोस्ट, परछाई वाली पोस्ट कोई भी स्टेट लेवल पर नहीं बनाई गई है। ये वाली बात आप याद रखना, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, ठीक है। आपके टू मार्क्स बच सकते हैं इससे। तो this is the red zone. Red zone मतलब इन द सेंस कि ये कुल मिलाकर आप ऐसा समझ लो वेकेंट होती है, there is, there is nothing, okay. तो अब बात करते हैं दोस्तों आगे। लोकसभा की तरह जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, लेजिस्लेटिव असेंबली जो है it is not a continuing chamber. Continuing chamber का मतलब ये है कि परमानेंट नहीं है, ये भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर इसका एक्सपायरी होती है और उस एक्सपायरी को हम लोग अगर कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स में बोलें तो वो इसका भी डिसोल्यूशन होता है। अब अगर हम लोग बात करें, अगर ये कह रहा है कि ये डिसोल्यूशन होता है तो डिसोल्यूशन जाहिर सी बात है होता होगा कि एक तो जैसे लोकसभा का जब टेन्योर ख़त्म होता है तो पाँच साल के बाद चुनाव होने वाले हैं। स्टेट लेवल पे भी आपको पता है कि फाइव इयर्स के चुनाव होते हैं। मैंने आपको बस ये टेबल दे दी ना, तो आप बस कंफ्यूज मत होना आज के बाद। जो चीज़ें लोकसभा में वर्क करती है वो विधानसभा में वर्क करेगी। पाँच साल के चुनाव वहाँ पर, पाँच साल के चुनाव वहाँ पर, उसका भी ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन जिस दिन से उन मेंबर्स ने ओथ और एफर्मेशन ली होती है, इधर भी ओथ और एफर्मेशन जैसे ही लेंगे तो एम एल एस का ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन हो जाएगा। उधर बीच में आपको पता है कि प्रेसिडेंट जो है वो भंग कर, क्या कहते हैं, डिसॉल्व कर सकता है लोकसभा को। यहाँ पर कौन कर सकता है स्टेट लेवल पर? स्टेट लेवल पर कौन कर सकता है? गवर्नर, है ना। वो क्या बोलता है कि जो स्टेट की मशीनरी है वो क्या कर गई है, फेल कर गई है। और फिर वहाँ पर क्या होता है, तब तक के लिए क्या लग जाता है राज्य में, क्या लग जाता है, प्रेसिडेंट रूल, ठीक है। लोकसभा में नहीं होता ऐसा। लोकसभा में बताओ लगता है क्या प्रेसिडेंट रूल अगर ऐसा डिसोल्यूशन हो तो?
है ना, वहाँ इमीडिएटली इलेक्शंस हो जाते हैं शाइनी, है ना। तो ये जो नॉर्मल टर्म है, इसका जो नॉर्मल टर्म है ये होता है फाइव ईयर्स, जैसा कि हम सबको पता है, ठीक है, from the date of its first meeting after the general elections. तो होता क्या सौगंधा, जैसी राज्य के लेवल पर विधानसभा के चुनाव हो गए ना, एमएलए आए शपथ लेने, ठीक है, उनकी जो पहली मीटिंग होगी, इस पहली मीटिंग से सौगंधा देखा जाएगा 365 डेज इंटू 5 इंक्लूडिंग लीप ईयर, ये होता है फाइव ईयर का टेन्योर, ठीक है। The expiration of the period of five years, इसको हम लोग कहते हैं, जैसा कि मैं आपको बार बार बताता रहा हूं, ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन। ये चीज याद रखना, पता है बहुत छोटी सी चीज है, लेकिन अ, अभी मैंने रिसेंटली 2023 की टेस्ट सीरीज देखी थी, विजन या पता नहीं इनसाइट की, मैं उस दिन देख रहा था, तो ये क्वेश्चन पूछ रखा है कि ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन इनमें से क्या होगा, कि जब वो ओथ और एफर्मेशंस लेकर आ रहे हैं और पाँच साल का टर्म खत्म हो जाए इसको कहेंगे, या प्रेसिडेंट बीच में क्या कहते हैं पाँच साल खत्म होने से पहले ही उसको डिसॉल्व कर दे, या क्या कहते हैं प्राइम मिनिस्टर जो है वो रिजाइन कर दे। तो अभी भी मतलब ऐसे क्वेश्चंस निकल रहे हैं 2023 में, भले ही मतलब मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे भी मैंने स्टेट लेवल पे देख रखा है ये क्वेश्चन, लेकिन अ, बहुत छोटी सी चीज़ है ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन कि भैया कुछ नहीं है, पाँच साल खत्म हो गए, जाओ जनता की नजरों में दोबारा अपने आप को प्रूव करके आओ, चुनाव से आओ, इसको कहते हैं ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन, ठीक है। अब यहाँ कुछ बात दे रखी है, इसको देख लेते हैं जरा, पॉइंट नंबर एट, हम्म, वही नॉर्मल सी बात, जो टर्म है लेजिस्लेटिव असेंबली जो, अ, पहले काम कर रही थी of the state of Jammu and Kashmir, वो छह साल की हुआ करती थी under its own state constitution. अब कितने साल की होगी? पक्का पाँच चेंज कर दिया गया है, आर्टिकल 370 को हटाने के बाद इसको, इसका टेन्योर चेंज करा गया है। नहीं नहीं वो तो ठीक है, मैं कह रहा हूं छह से पांच कर दिया गया, लिख दिया गया है, ये प्रूव करना शाइनी जरा। ये, ये चीज चेंज हो गई है अब, क्या है ये हो गया है। अच्छा एक बात बताओ, आर्टिकल 370 जो जम्मू एंड कश्मीर के लिए एप्लीकेबल हो गया होता, होता है, इसको हटा दिया गया है? आर्टिकल 370 हट गया है? Very good Ragini, very good. कैसे नहीं हटाया पूरी तरीके से?
नहीं नहीं, आप समझे नहीं, मैं कह रहा हूँ आर्टिकल 370 जो था, जिसके तहत जो भी चीज़ें थी, 370 जो भी है, ये हट, ये हटा दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन से अब? हाँ, तो शाइनी इसका आंसर ये होता है, इसकी इफेक्टिवनेस हट गई है। लेकिन रागिनी आपने एक चीज़ पक्का सुनी होगी ना प्रिपरेशन करते वक्त बीपीएससी की, इसका टेक्स्ट आज तक मौजूद है, अभी नहीं हटाया गया है ना, वो टेक्स्ट लिखा हुआ है। क्या होता है जब भी कोई चीज़ एक नई अमेंडमेंट होती है ना मयूर, तो क्या होता है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन का टेक्स्ट होता है ना, मतलब आप आम भाषा में अगर हम लोग उसको बोले ना देशी भाषा में, एक पन्ना निकाल दिया जाता है, एक पेज फाड़ दिया और दूसरा पेज इंसर्ट कर लिया, पिन पेज वाला या इंसर्ट कर दिया। बार बार इसलिए प्रिंटिंग होती है हर एक अमेंडमेंट एक्ट के बाद, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। लेकिन 370 को हटा दिया गया है क्या टेक्स्ट से? टेक्स्ट से नहीं हटाया गया है ना। वेरी गुड रागनी, शाबाश। ठीक है, छोटी छोटी बातें लेकिन पता होनी चाहिए, क्योंकि कल को क्वेश्चन आ जाए रागनी तो बताओ स्टूडेंट्स को बेवकूफ़ बनाना कितना आसान है ना, कि पूरी तरीके से हटा दिया गया है इंक्लूडिंग इस टेक्स्ट, तो बच्चे ही कहेंगे हाँ भाई ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, ये तो हर कोई जानता है कि हटी गया पूरी तरीके से। टेक्स्ट से नहीं हटाया। टेक्स्ट समझ रहे हो शाइनी सब लोग, सौगंधा, टेक्स्ट का मतलब क्या है? मतलब ये जो चीज लिखी हुई है ना वो अभी तक अभी भी वैसी लिखी हुई है। नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, हटा देते हैं बस, इसी के केस में ऐसा नहीं कर रखा, इसलिए मैं आपको एक्सेप्शन बता रहा हूँ। मैं क्या अभी तो बताया मैंने आपको, जो भी एक अमेंडमेंट एक्ट वगैरह आती है तो वो पन्ने फाड़ के नए पन्ने लगा, मतलब एक टेक्निक टेक्निकल भाषा में इसको ऐसे समझो, फिर से प्रिंटिंग होती है कॉन्स्टिट्यूशन बुक्स की। यहां पर ऐसा नहीं हुआ। अब वो क्या लोग सरकार का आलस है जो भी है, क्योंकि देखो ये सरकार एक चीज पे बिलीव करती है कि गवर्नेंस के टर्म्स में तो इंप्लीमेंट हो गई वो चीज़, चाहे भले ही लिखा हुआ है चाहे नहीं लिखा हुआ है, तो उसका जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर भी आ चुका है, तो कोई ये भी नहीं कह सकता कि वहां लिखा हुआ है अभी तक इसको क्यों नहीं करा गया है। उसको बस रिमूव करना है, उसको रिमूव करना है वहां से, वो रिमूव नहीं करा गया, बस बात ये है। तो वो टेक्स्ट में आज तक मौजूद है। ये क्वेश्चंस को याद रखना, ठीक है। स्टेट पीएससी में आजकल, स्टेट पीएससी कह रहा हूँ सॉरी, टेस्ट सीरीज में जितने आजकल क्वेश्चंस बन रहे हैं तो इस, इस तरह के क्वेश्चंस मैंने देखे हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आगे। However governor is authorised to dissolve the assembly. अगर ये लोकसभा होता तो यहां पर कौन होता? अगर ये लोकसभा होता तो यहां कौन होता? President. Governor is authorised to dissolve the assembly at a time even before the completion of five year. जब पांच साल कंप्लीट नहीं भी हो उससे पहले वो कर सकता है, और वो फिर एक रास्ता दे सकता है, जब ऐसा कभी होगा तो फ्रेश चुनाव होंगे। लेकिन ये फ्रेश चुनाव किसके लिए होंगे, कौन आएगा?
एमएलए, ठीक है। फर्दर याद ध्यान से देखना, हमने वैसे तो जो पूरी की पूरी डिबेट एंड डिस्कशन करी थी वो इस मुद्दे पर करी थी कि लोकसभा, लोकसभा का टेन्योर एक्सटेंड करा जा सकता है during the period of national emergency parliament की एक एक्ट की मदद से। एक टाइम पर एक ही बार, अगर कोई ऐसा एक्ट आता है तो एक टाइम पर एक ही बार में एक साल के लिए होगा और इसको बार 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 करा जा सकता है, लेकिन एक बार लॉ आएगा एक ही साल, एक बार लॉ आएगा तो एक ही साल। तो याद है ना मयूर वो वाली डिस्कशन के जब 1976 में खत्म होने वाली थी तो 77 तक कर दिया गया, फिर 78 तक कर दिया गया, लेकिन 78 वाला कंटिन्यू नहीं रह पाया क्योंकि उससे पहले ये भी पूरा नहीं रह पाया, उससे पहले ही यहाँ पर डिसॉल्व हो गई। लेकिन फिर भी लगभग वो था कि हमने पढ़ा था 5 साल 10 महीने समथिंग समथिंग डेज, है ना। अब स्टेट लेवल पर बच्चे बहुत ज़्यादा ये जानते नहीं हैं, मैं आपको बता रहा हूँ जिन लोगों को नहीं पता, ध्यान से समझना इस चीज़ को। जो टर्म है ना स्टेट असेंबली की, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की जो टर्म है, इसको एक्सटेंड करा जा सकता है। मार्क माय कीवर्ड्स, ठीक है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट क्योंकि हम ये स्टेट लेवल पर बात कर रहे हैं। During the period of national emergency by a law of the parliament. यहां तक बात बिल्कुल ठीक है, law of the parliament, parliament की मदद से भी, मतलब इसका मतलब ये अगर मैं लोकसभा के इधर चैप्टर पे आ जाऊं तो ये सिर्फ एक दोस्तों पार्लियामेंट्री लॉ की ही औकात होती है। ध्यान से देखना मैं क्या लिख रहा हूं, ये सिर्फ एक पार्लियामेंट्री लॉ की ही औकात होती है कि वो इमरजेंसी के टाइम पर एक parliament के द्वारा बना हुआ जो कानून होगा वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या जिसको आम भाषा में कहें विधानसभा के टेन्योर को एज वेल एज लोकसभा के टेन्योर को अफेक्ट कर सकता है, इन्फ्लुएंस कर सकता है। और इन्फ्लुएंस किस प्रकार से, यहां पर इन्फ्लुएंस और अफेक्ट होगा इन टर्म्स ऑफ एक्सटेंशन। वापस आओ, for 1 year at a time for any length of time. Obvious ही बात है, जब parliament लॉ लेकर आ रहा तो ऐसा तो है नहीं कि लोकसभा के लिए उसने बोला था, लोकसभा के लिए उसने बोला था एक साल, और यहां पर बोल देगा नहीं नहीं तुम ना 6 महीने रख कर लो, तुम 1 साल कर लो, तुम 2 साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हो। नहीं, जब parliament का एक जो लॉ है तो वो सबके लिए एप्लीकेबल है, कॉमन बेसिस पे ही रहेगा। वो क्या, One year is common for both. वापस आओ। However, this extension cannot continue beyond a period of six months. छह महीने से ज्यादा नहीं। कब? छह महीने से ज्यादा कब नहीं? जब इमरजेंसी जो है वो हट गई है। इमरजेंसी हटने के बाद मैक्सिमम 180 दिन तक और रह सकता है एक्सटेंशन। इसका मतलब ये है कि जैसी इमरजेंसी की रिवोकेशन हो गई है, हट गई है, असेंबली के इलेक्शंस छह महीने के अंदर अंदर, और ये वाली बात तो मैंने आपको बोली, छह महीने के अंदर अंदर हो जाने चाहिए। Parliament का टेक्स्ट देखो, this extension cannot continue beyond a period of six months. इसका मतलब ये है, यहां पर आप एक चीज ये ऐड कर सकते हो, 180 दिन के अंदर अंदर उसके बाद लोकसभा के चुनाव हो जाने चाहिए। देखो मैं इसलिए आपको कहता हूं कि ये पढ़ लो वो पढ़ लो, एक सी ही बात है, और इसलिए मैंने आपको आज ये गाइडलाइन दे दी है वाली। ये चीज़ें सेम लेवल पर काम करती हैं जो कि सेंटर में जो स्टेट में है। तो सौगंधा कल को अगर क्वेश्चन आए ना तो अपनी लोकसभा की आपको मान लो कि Parliament वाले चैप्टर की नॉलेज आपको याद आ रही है एग्जामिनेशन हॉल में, State Legislature में दिमाग में कचड़ा घूम रहा है, मान लो नहीं याद नहीं, रिकॉल नहीं हो पा रहा, हैव कॉन्फिडेंस। इस टेबल पे, इस टेबल में सारा का सारा राज छुपा हुआ है। Have confidence in yourself कि हाँ मैंने जो स्ट्रक्चर सेंट्रल लेवल पे पढ़ा है तो स्टेट लेवल पे भी ऐसे ही होता होगा, बस नाम चेंज हो जाते हैं। क्या नाम चेंज हो जाते हैं? जैसे वहां प्रेसिडेंट है तो यहाँ गवर्नर हो गया था। सारी चीजें सेम है। हमने ये जो पूरा का पूरा टेक्स्ट पढ़ा ड्यूरेशन का, सारा, सारी चीजें सेम है। इसके अंदर बस ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन ठीक है, पांच साल सेम है, law of the parliament same है, छह महीने वाली बात, एक साल के एक्सटेंशन वाली बात, 180 दिन के इलेक्शंस वाली बात, सिर्फ एक पर्सन बदला है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ब्लू कलर से, वहां प्रेसिडेंट, यहाँ गवर्नर, और कोई भी नहीं। उसके लिए थोड़ा सा इतना पढ़ा होना चाहिए। अब कि ऐसा नहीं कि आप बोल रहे थे कि सब कुछ सेम है तो जब यहाँ पर भी Parliament के और लॉ की मदद से ही इसका टेन्योर इफेक्ट होता है, तो आपने ही बोला था सब कुछ सेम है, तो हम यहाँ पर हमने सोचा कि यहाँ इधर प्रेसिडेंट होता है तो इधर भी हमें लगा कि प्रेसिडेंट होता होगा। नहीं, ये एग्जामिनर जो है इसी को ट्रैप पकड़ेगा इस पूरे उसमें से। ये ब्लू कलर जो मैंने हाईलाइट करा है ये सबसे बड़ा ट्रैप है इस पूरे टेक्स्ट का, ठीक है। Laxmikanth पूरे साल बच्चे पढ़ते हैं, रश में पढ़ते हैं। देखो Laxmikanth का गेम बस इतना सा है, अगर आप मेरी बात को समझ पाए, मैं ऐसे कोई डिकोड नहीं करने वाला इस बात को, अगर आप समझ पाए तो आप पॉलिटी के सारे के सारे क्वेश्चन ठीक कर ले जाओगे, वरना आप हो सकता है कि पॉलिटी की वजह से ही बाहर हो जाओ प्रीलिम्स में। आपको जो पूरे साल 1200 से 1500 पेजेस जो उसके पढ़ने हैं, लर्न करने हैं, एनालाइज करने हैं, जिससे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। एग्जामिनर के पास बस इतनी सी लेवरेज है कि उसके पास 365 दिन का समय है और उसको पॉलिटी से 15 से 20 क्वेश्चन बनाने मैक्स, 20 में मैक्स बोल रहा हूं।
वन फिफ्थ पार्ट जो है या वन सिक्स्थ जो पार्ट है पेपर का वो पॉलिटी ऑक्यूपाई करता है। आपको अगर ये चीज पढ़नी है तो आप सोच के देखो आपको कितना अच्छा सा टाइम इस पे देना चाहिए, क्योंकि उसके पास तो लेवरेज बहुत सिंपल सी है, क्या तीन सौ पैंसठ दिन का समय और सिर्फ पंद्रह क्वेश्चंस की फ्रेमिंग। आपको पंद्रह सौ पेजेस पढ़ने हैं और आपके पास भी तीन सौ पैंसठ दिन का समय। ये चीज दो जगह पर जरूर अप्लाई कर लेना, समझने वाले समझ जाएंगे मैं क्या बोल रहा हूं, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स के अंदर। इस लेवरेज को आपको हराना होता है। ये इस टाइम पर मैं अगर एक चीज बोलूं, अगर आप बस इतना सा गेम समझो तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। यहां पर आपको रैबिट होना है और ये टॉर्टोइज है, लेकिन ये रैबिट डम्ब नहीं होना चाहिए, क्लेवर होना चाहिए, बीच में रुकना नहीं चाहिए, मैं सो जाता हूं। क्योंकि टॉर्टोइज अगर जल्दी पहुंच भी गया ना, अगर अपनी मंजिल तक जल्दी पहुंच भी गया ना, तो वो बोर हो जाएगा। समझ आना इस बात को। ड्यूरेशन ऑफ विधान परिषद, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। अब मैंने बताया इसका स्ट्रक्चर राज्यसभा की तरह, ऊपर देखो ये पैरेलल वे में वर्क करता है। अगर राज्यसभा का स्ट्रक्चर आपको वहां पर याद है ड्यूरेशन इसकी, तो यहां पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इसको देखते हैं क्या बोल रहा है राइटर। लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधान परिषद या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, मेंबर को हम लोग कहेंगे यहाँ पर एमएलसी। एमएलसी हर स्टेट में ये नहीं होता, आपको पता है। कितनी स्टेट्स में टोटल, जल्दी बताओ टोटल कितनी स्टेट्स में, ठीक है। Legislative council is a continuing chamber, permanent होता है। राज्यसभा भी सौगंधा परमानेंट हाउस होता है ना, है ना। विधानसभा, विधान परिषद भी परमानेंट हाउस होता है, लेकिन लेकिन it is a permanent house and it is not subject to dissolution, बिल्कुल सेम बात है। लेकिन बस यहां पर एक चीज होती है, अगर आपको इंटरव्यूअर पूछ ले कि आप, आपका पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल है, इस बस इस बेसिस पे बस वो पूछ ले आप एक इंप्रेशन जानने के लिए कि जब सारी चीजें सेम होती हैं तो एक मेजर फर्क बताओ मुझे जरा मयूर जी कि राज्यसभा और विधान परिषद में मेजर फर्क क्या होता है जब सारी चीजें सेम है। टेन्योर भी देखो यहां पर दिख जाएगा आपको, छह साल का है, सब कुछ है। एक चीज बता देता हूं मैं आप लोगों को, बस इसको याद रखना, राज्यसभा का जो अस्तित्व है, जो उसका वजूद है, वो किसी के आश्रय नहीं है। मेरी बात समझने की कोशिश करो, उसकी जो एग्जिस्टेंस है वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। लोकसभा की इतनी औकात नहीं है कि इसकी एग्जिस्टेंस को छेड़ सके। करने को कर सकता है, इसके ऊपर कंट्रोवर्सी भी मची है कि ये हाउस नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, इतना आसान नहीं है। लेकिन हमारे पास जो आंकड़े हैं उसके बेसिस पर हम ये कह सकते हैं राज्यसभा के साथ कभी ये नौटंकी नहीं करी गई कि लोकसभा ने कभी इसको हटा दिया, फिर बना दिया, फिर हटा दिया, फिर बना दिया, फिर बनाए रखा, फिर हटा दिया। कभी कभार बनाने के ऊपर रेजोल्यूशन आया और फिर वो हॉल्ट पे चला गया, प्रेसिडेंट ने उसको पास ही नहीं करा। ये सब नौटंकी नहीं, लेकिन ये नौटंकी पक्का हमें स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में जरूर देखने को मिलती है, विधान परिषद में पक्का देखने को मिलती है, क्योंकि विधान परिषद किसके आश्रय है? बस ये एक मेजर डिफरेंस है जो याद रखना आप इंटरव्यू रूम में, आपका दिमाग फटाफट क्लिक करना चाहिए, और कोई मेजर डिफरेंस नहीं है दोनों हाउसेस में। बस ऑब्वियस ही बात है, अब इतना डम तो कोई है नहीं ना कि यूपीएससी के इंटरव्यू में रूम में पहुंचा है तो इतना तो बता ही देगा कि राज्यसभा सेंट्रल लेवल पे वर्क करता है, स्टेट लेवल पे वर्क करता है। बट सेम चीज है, देखो सेम चीज, one third of its member retire on the expiration of every second year, ठीक है। So member continues as such for six years, इनका भी टेन्योर छह साल का होता है। वेकेंट सीट्स फिल करी जाती है फ्रेश इलेक्शंस के द्वारा, और कुछ कुछ यहाँ पर नॉमिनेशंस भी होती है जो गवर्नर के द्वारा करी जाती है at the beginning of every third year. हाँ, नॉमिनेशन की जरा क्राइटेरिया बता दो मुझे जरा। लिटरेचर, आराम आराम से एक बार लिख लेते हैं, लिटरेचर, आर्ट, साइंस। अगर एक बार के लिए मैं इसको अभी यहां तक रोक दूं, एक बार के लिए रोक दूं, ये नॉमिनेशन प्रक्रिया किससे मैच करती है एचआर? एक बार के लिए रोक दूं, राज्यसभा से। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल और राज्यसभा की यहां तक अभी तक सेम है, बारह यहां पर, और ये डिपेंड करता है कि जो भी उस राज्य के नंबर वगैरह होंगे उसके ऊपर, ठीक है। बस एक चीज और है यहां पर एक्स्ट्रा, क्या जल्दी बोलो, वेरी गुड। एक मेजर डिफरेंस और बता देता हूं, वैसे पता तो होगा लेकिन दिमाग में बस एक क्लिक करने के लिए बता देता हूं। राज्यसभा में जब ये नॉमिनेशन करी जाती है तो पूरा भारत का नक्शा देखकर करी जाएंगी, लेकिन ऑब्वियस ही बात है जब किसी राज्य की विधान परिषद में ये नॉमिनेशन करी जा रही है तो वो बंदा कहां से, उसी राज्य से होना चाहिए, कहीं और से भी हो सकता है।
स्टेट स्पेसिफिक। ये सब मैं माइंड क्लिकिंग, माइंड क्लिकिंग बातें इसलिए बताता हूं आपको यार, कभी कभार क्या होता है वो जो यूपीएससी में बैठ के जब वो क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे थे ना एग्जामिनेशन हॉल में यार, तब हमें ना अपने ऊपर एक चीज फील होती है यार 30 सेकंड का समय है, मैं पूरा ये वाला सब्जेक्ट पढ़ा हूँ, मेरे को ये टॉपिक पता है यार, ये लाइन तो कभी सोची नहीं मैंने बैठ के। फिर आपको पता है क्या होता है, शक, यार इतना ईजी तो नहीं हो सकता यार, पक्का कुछ ना कुछ ट्रैप होगा यार इस लाइन में यार, चल यार मैं इसको छोड़ देता हूँ बाद में करूंगा। लेकिन वो आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर, अंदर आप अटक गया है, आप अगले क्वेश्चन पे बढ़ोगे ना और उसके बाद से जितने क्वेश्चन देख के चलोगे आप उनको जितना उनमें आपको स्किल लगानी चाहिए थी सॉल्व करने के लिए, आप वो क्वेश्चन भी बेकार कर बैठोगे क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड के अंदर ये वाला क्वेश्चन अटका रहता है कि यार आता तो है इसका 95% मुझे पता है, बस इस लाइन के अंदर जब वो ये बोल रहा है कि वो पर्सन का नॉमिनेशन अगर हो रहा है तो वो स्टेट स्पेसिफिक ही होना चाहिए, वो बाहर से बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और अगर वो सोचो जरा यूपीएससी में ये स्टेटमेंट आ जाए नॉट एट ऑल या फिर in any case it is not possible, अब लॉन्डो के दिमाग में क्या है यार ये तो एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। अरे भाई एक्सट्रीम स्टेटमेंट है तो गोबर थोड़ी ना खाया हुआ है तूने, तो दिमाग तो लगा। ये, ये कोई रूल है कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट है तो मतलब उसको एलिमिनेट ही करना है। पॉलिटी के अंदर, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स के अंदर कुछ ऐसा एक्सट्रीम स्टेटमेंट जैसा नहीं होता, पता है तो हो जाएगा, नहीं पता तो बैठे रहो फिर अगले साल फिर से आओ बेटा। बताओ अगर खुद बताओ मुझे ईशा, अगर ये आ जाए कि वो पर्सन सिर्फ स्टेट से ही होना चाहिए, स्टेट स्पेसिफिक नॉमिनेशन ही होनी चाहिए, in any case it is not possible that such nomination can be invited from other state, लगेगा नहीं ईशा बैठ के सोच के कि शायद यार ये होता होगा, कोई ट्रैप है बहुत बड़ा यार ये, क्या पता फिर मयूर हमें क्या फील होगा, क्या पता शायद से इस साल कोई ऐसा करंट अफेयर आया हो, किसी राज्य ने किसी को नॉमिनेट कर दिया हो, गवर्नर ने किसी बाहर के पर्सन को, और मुझसे वो मिस हो गया हो। 100 तरह की बातें आती हैं। मैं तो इस प्रेशर को लेकर टेक्स्ट प्रिपेयर करता हूं एक एक लाइन कि एग्जामिनर किस बियॉन्ड सोच सकता है, क्या सोचेगा भाई तू बता क्या सोचेगा। मैं इसलिए एक एक लाइन को लिख लिख के बार बार पढ़ता हूँ, बार बार पढ़ता हूँ, बार बार पढ़ता हूँ, फिर लिखता हूँ, फिर ऐसे ही जैसे कीवर्ड्स है ना, ये कीवर्ड्स को मैं लिखता हूँ अपने ए फोर शीट्स पर या फिर जो भी रजिस्टर मेरे होते हैं कि अच्छा 1/3 ये चीज़ सेम है, ये सेम है। मैं ऐसे ना जैसे खुद भी, आपको तो मैंने नॉर्मली बता दिया, मैं खुद भी ऐसे ही करता हूँ कि स्टेट लेजिस्लेटिव यहाँ पर ये बनाया या राज्यसभा बनाया तो मैं लिखता हूँ अच्छा वन थर्ड वन थर्ड वाली बातें सेम है इसकी, और ये भी 6 साल, ये भी 6 साल, और यहाँ पर भी ऐसा प्रोसीजर कर रखा है कि 6 साल कभी खाली क्यों नहीं होंगे, क्योंकि 1/3 यहाँ पर रिटायर होते हैं और फ्रेश इलेक्शंस वगैरह होते हैं। फिर मैं क्या करता हूँ कि एक ट्रैप बनाता हूँ रेड पेन से या फिर, अ, जो भी है, अ, ब्लू पेन ब्लैक पेन से। मैं कहा एक सबसे बड़ा ट्रैप है जो बन सकता है वो ये बन सकता है, यहाँ पर नॉमिनेशन की जो फील्ड होती हैं वो 4 होती हैं और यहाँ पर होती है 5, उस पांचवे का नाम है कोऑपरेटिव मूवमेंट। दीपांक बेटा कभी मत भूलिए उसको। ऐसे बात करते करते मैं अपने ये लिखता हूँ ये, तो वो याद रह जाता है, फिर आपको पढ़ा देता हूँ और याद रह जाता है। बस ये चलती है मेरी स्ट्रेटजीज, और वो इसलिए क्योंकि मैं उसको टाइम देता हूँ।
और उस टाइम के किसी, और उस टाइम पर किसी के फ़ोन कोई मैसेज का रिप्लाई नहीं, चाहे कितना भी कोई इंपॉर्टेंट पर्सन हो। कल रूठता हो हरामजादा है हरामजादी तो आज रूठ जाए, कुछ फर्क नहीं पड़ता मुझे। The retiring members are also eligible for re-election and renomination any number of times, any number of times. देख लो यहाँ पर वन थर्ड वाली बात, फ्रेश इलेक्शंस, ये प्रेसिडेंशियल नॉमिनेशंस हैं, वहाँ एक और बस एक टर्म चेंज हो जाएगा। नॉमिनेशन कौन करता है? नॉमिनेशन कौन करता है? गवर्नर। ये रहा देखो। और एक बात और, ये देखो, retiring members are eligible for re election and renomination any number of time, same चीज है, ठीक है। इतना समझ में आया आप लोगों को? बताओ आराम से, क्या समझाते थे? एवरी सेकेंड ईयर आपने वो डिस्कशन नहीं देखी क्या, वो उसकी पॉलिटी की राज्यसभा वाली? हाँ, तो उसको देखना, उसमें समझ में आ जाएगा। एवरी सेकेंड ईयर, चलो मैं एक बार ही बता देता हूँ क्या होता है। देखो यार, अगर हमने क्या कर रखा है, आ, ये ये वाली बात मुझसे किसने पूछी थी पता नहीं, आप में से ईशा ने पूछी थी, किसने पूछी थी? ईशा, हाँ आपने पूछी थी ना कि उनका क्राइटेरिया कैसे कर रखा था राज्यसभा के अंदर। जब पहली राज्यसभा का गठन हुआ था तो एक बात याद है कि सबको ये बोला गया था कि एक साथ नहीं, एक साथ रिटायरमेंट नहीं होगा, लॉटरी सिस्टम एक डिसाइड करा गया था, याद है ईशा? और ये एक्सेप्शनल केस था। क्या आ, क्या आज के टाइम में रिटायरमेंट लॉटरी सिस्टम से होती है? बताओ, नहीं ना। इसकी जिम्मेदारी संविधान ने दी थी Parliament को। Parliament ने किसको दी थी ये कि रिटायरमेंट का प्रोसीजर देखो, कौन था वो पर्सन? प्रेसिडेंट, ठीक है। अब क्या होता है मयूर, जैसे मतलब मान लो पचास, मान लो एक नॉर्मल एग्जांपल दे रहा हूं मैं, बहुत छोटा एग्जांपल पे आता हूं मैं। दस मेंबर हैं यार, दस के दस का रिटायरमेंट अगर एक साथ ही है, जिस दिन अगर उनकी एंट्री है और जिस दिन अगर उनकी एग्जिट है, यह हाउस तो खाली हो जाएगा। तो इस बात की तो फिर मर्यादा भंग हो गई, इस बात की तो मर्यादा फिर भंग हो गई, that it is a continue continuing chamber. कहां से भाई फिर कंटिन्यूइंग चेंबर? तो हमें एक चीज ऐसी सुनिश्चित करनी पड़ती है, ये वाली बात मैं, ये वाली बात भी मैं आपको सबको बता देता हूं। देखो सारे राज्यों में सेकंड हाउस है नहीं, जिन जिन में है ना, तो ईशा पता है वहां पर क्या करा जाता है? जैसे पहली बार कुछ तो, कोई तो दिन ऐसा होगा ना कि जहां पर सबसे पहली बार स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल या फिर मयूर विधान परिषद बनाई गई हो, कोई तो फर्स्ट डे होता ही होगा ना।
वहां पर ना मयूर एक साथ मेंबर्स नहीं लाए जाते हैं, पहले दिन पूरा एक साथ नहीं भरा जाता है। एक बात और जो कि आपको मिस कर गया बताना, यहां पर भी जो इलेक्शंस होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन। और हमारे देश में लिस्ट सिस्टम तो होता नहीं है, by means of single transferable vote, ठीक है। अब देखो यहां पर जब मेंबर्स आते हैं ना, तो मयूर दस मेंबर्स लाने थे, तो पहले साल के लिए ना तीन मेंबर्स लाए जाएंगे, फिर दो साल बाद फिर से तीन मेंबर्स लाए जाएंगे, फिर दो साल बाद फिर से तीन मेंबर्स लाए जाएंगे, और उसके दो साल बाद अगर हमारे केस में बचा एक मेंबर वो ऐसा लाया जाएगा। क्या हो गया, कोई कुछ कह रहा है क्या? अपने हाथों पर नियंत्रण रखा करोगे। तो ये है, ऐसे करके लाया जाएगा। अब मयूर जब ये दो साल जैसे ये इधर आए हैं, ध्यान से देखना, 2022 में इन्होंने एंट्री मारी, इन्होंने मारी 2024 के अंदर, इन्होंने 2026, इन्होंने 2028, ठीक है। इनका टेन्योर छह साल का है। ये रिटायर कब होंगे? 22 वाले 28 में, जब इसने एंट्री मारी है, जब इसने एंट्री मारी है। ये कब होंगे रिटायर? ये कब होंगे 26 वाले? ये कब होंगे? अब, अब आगे गेम देखना, जो ये 28 वाले ये जो रिटायर होंगे तो मयूर 28 में इलेक्शन होंगे, फिर से तीन मेंबर यहां पर आ जाएंगे, 30 में फिर से तीन मेंबर, 32 में भी ये तीन तीन, और 34 में भी। तो बताओ ये कभी हाउस खाली हो पा रहा है क्या इस प्रोसेस, इस साइकिल की वजह से? बताओ हो पा रहा है एक साथ, एक साथ, समझ गए मतलब ये ट्रिक क्या है यहां पर? तो इस बस हाँ हाँ इसलिए समझ गए। तो मैंने आपको एग्जांपल इसलिए वो नौ वाला लिया है, इस बंदे को चलो हटा भी दो, ये फुकरा क्या कर रहा है यहाँ पे, हटाओ इसको, इसको एमएलसी बनने का कोई अधिकार नहीं है। ऐसे मान लो ये तो हो गया वन थर्ड वन थर्ड, अगर आपको दिख रहा है, अगर मैं ऐसे ही इन नौ लोगों को वन थर्ड मान लो तो, है ना। अब ये सेम टाइम पे कभी हाउस खाली हो पाएगा क्या पूरा का पूरा? आप लोगों को एक चीज याद है ना, मैंने वो एग्जाम्पल दिया था मिसबा कि घर पे कोई ना कोई रहेगा ही रहेगा पक्का। सौगंधा आप, आपको लिया था मैंने उस एग्जाम्पल के अंदर, है ना, राज्यसभा का समझाने के लिए कि एक जन पक्का घर में रहेगा ही रहेगा, पूरा घर खाली नहीं होने वाला एक साथ।
हाँ मतलब बस वो है कि प्रोसीजर देखो इसका ऐसा रहता है कि बस इसको ये है कि एक साथ कभी खाली नहीं होता ना, बस इस नेचर की वजह से कि सबका जो मेंबर्स है ना one third one third one third सबके चुनाव अलग अलग साल पे, और जो उस चुनाव वो जब टेन्योर खत्म होने के बाद उस साल चुनाव होकर ये तीन जाएंगे तो अगले तीन आएंगे, ये तीन जाएंगे तो अगले तीन आएंगे, ये तीन जाएंगे तो अगले तीन आएंगे, लेकिन ये हाउस कभी खाली नहीं रहने वाला। जब वो तीन जाएंगे तो कोई ना कोई फिर भी यहां पर रहने वाला है। जब नीचे वाले तीन चले गए, अगर ये चले गए तो बाकी दो बचे हैं, ये अगर चले गए फिर भी बाकी दो बचे हैं, सेट बचा है, बस ये ऐसे चलता रहता है। That is why it is known as continuing chamber, permanent chamber. Just like central level पे कौन सा होता है ऐसा? राज्यसभा। इसलिए मैं कल ही बता रहा था आप लोगों को कि कोशिश ये करना जो प्रोटोकॉल का एग्जाम हो वो लोकसभा प्रोटोकॉल बनने की कोशिश करना, ठीक है। तो इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.